Hello everyone, my name is Sarthak and I welcome you all to the video Studio Setup Tour. Sarthak, ये वीडियो हमने कही थी कही थी। अरे हर वीडियो के नीचे अप्रॉक्सीमेटली 20 टू 30 क्वेश्चंस कंसिस्टेंटली यही आते थे कि सार्थक अपना Studio setup दिखाओ, कैसे pre production, production and post production work करता है, ये पूरा का पूरा फॉर्मेट हमें बताओ। तो बहुत ही डिटेल में और बहुत ही सुकून के साथ मैं आज आपको step by step process explain करूंगा एंड आपके 110% हमारे सेटअप से रिलेटेड सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। एंड अगेन ये है advanced studio setup. Alright, so यहाँ पर आते हैं सबसे पहले हमारे साउंड पैनल की तरफ। ये है ब्लू साउंड पैनल एंड ये है ब्लैक साउंड पैनल। ये यूज होता है वॉइस इको ना हो जिससे, उस पर्पस के लिए। आप एक 360 डिग्री व्यू देखोगे ना तो पूरे के पूरे रूम में आपको कहीं पर भी वॉल दिखेगी ही नहीं, यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ साउंड पैनल ही दिखेंगे। ऑलराइट, हर जगह हमने साउंड पैनल लगाए हैं जिससे कि बिल्कुल वॉइस इको ना हो और एक बहुत अच्छी ऑडियो क्वालिटी हमारी वीडियोज में आए। ये जो वॉइस होती है ना ये गूंजती है, लेकिन साउंड पैनल की वजह से ये गूंजी नहीं। ऑलराइट, हमारा इक्विपमेंट नंबर 2 ये है ब्लू येटी माइक। पॉडकास्ट के लिए माइक यूज होता है। जब आप एज अ टीचर आगे पॉडकास्ट वगैरह लॉन्च करोगे ना तो आपको इस टाइप के माइक यूज करने पड़ते हैं। नॉर्मल माइक से आपकी वर्किंग नहीं होती है, ठीक है। इसमें हेलो हेलो माइक टेस्टिंग इस टाइप से सारी वर्किंग होती है। एंड उसके बाद ये होता है इसका फिल्टर। आप मुझसे बाद में पूछते कि कमेंट्स में सर ये क्या चीज थी, जैसे इसमें वुश की साउंड होती है, ये जो हमारी सांस होती है ना इसको फिल्टर कर देता है, यहाँ पर ऐसे लग जाता है और इसको ये इजीली फिल्टर कर देता है, तो आराम से हमारी जो ऑडियो क्वालिटी है वो बहुत ज्यादा एनहांस हो जाती है, ठीक है। आते हैं हमारे इक्विपमेंट नंबर 2 की तरफ। ये है हमारा मैकबुक प्रो, ठीक है। इस पर हमारे सारे के सारे थंबनेल्स जो हैं वो एडिट होते हैं। पर्टिकुलरली आप ये यहाँ पर देखोगे, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ, तो ये मेरे फेस पर जो फिनिशिंग होती है ना, ये फिनिशिंग करने में 1 से 1.5 घंटा लगता है, राइट। हर थंबनेल को ऐसे फिनिश करने में 1 टू 1.5 आवर्स लगते हैं। वो होता है इस पेन टैब के थ्रू। ऑलराइट, इस पेन टैब पर हम सिर्फ पढ़ाते नहीं हैं, इस पेन टैब से डिजिटल रीटचिंग भी होती है। ऑलराइट, तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस यहाँ से होता है। एंड बहुत सारे लोग हमसे पूछते हैं सार्थक सॉफ्टवेयर आप कौन से यूज करते हो, तो एडिटिंग के लिए हमारा जो वीडियो एडिटिंग है इसके लिए हम यूज करते हैं आफ्टर इफेक्ट्स। हमारा जो, अ, थंबनेल्स हमारे शूट एडिट होते हैं उसके लिए हम यूज करते हैं फोटोशॉप, और जो वीडियो का रेंडरिंग होता है वो होता है एनकोडर में, ठीक है। आते हैं हमारी नेक्स्ट मशीन की तरफ, हमारी सबसे हाई एंड मशीन। यहाँ पर हमारा सारा का सारा एडिटिंग वर्क होता है, इस पर हमारी सारी वीडियोस एडिट की जाती हैं और यहीं पर ये पूरा का पूरा प्रोसेस कंप्लीट होता है। अभी डिटेल में बात करेंगे, बिल्कुल भी टेंशन मत लेना, ये कैसे कैसे क्या क्या हो रहा है, ठीक है। अब आते हैं हमारे स्मार्ट बोर्ड की तरफ। सार्थक ये है हमारा स्मार्ट बोर्ड। हाँ जी, ये है हमारा स्मार्ट बोर्ड। कोई 52 इंच का नहीं है, कोई 42 इंच का नहीं है। इतने ज्यादा डाउट आते हैं कमेंट सेक्शन में, टीचर्स बहुत ज्यादा परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन बनाते हैं, सार्थक आप ये तो नहीं यूज कर रहे, सार्थक ये वाला स्मार्ट बोर्ड आपके कौन से ब्रांड का? नहीं भाई, हम स्मार्ट बोर्ड यूज नहीं करते हैं। ये हमारा आईपैड है, इस पर सिंपली रिकॉर्डिंग होती है और ये रिकॉर्डिंग हमारी यहाँ पर चली जाती है। That's it. अभी इसको हम डिटेल में स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के थ्रू आपको बताएंगे। ये हमारी चेयर, ये चेयर आपको पता है कैसी होती है, इसमें अगर आपको 15 टू 16 आवर्स की वर्किंग करनी है तो आप आराम से इसमें बैठ के कर सकते हो। नेक रेस्ट होता है, इसमें बैक रेस्ट भी होता है और आप बहुत ईजिली इस पर वर्किंग कर सकते हैं। आते हैं पर्टिकुलरली अपने व्हाइट बोर्ड की तरफ। यहां पर ये हमारा व्हाइट बोर्ड और इस पर हम कंटेंट बनाते हैं 25 टू 30 मिनट्स पर डे, बस इससे ज्यादा नहीं होता है, ठीक है। अगर आप as a teacher white board use करते हो ना तो आपको अगेंस्ट द वॉल इसको पुट करना है, नहीं तो ये स्टैंड पर ऐसे शेक करता है, आपको प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। हम तो ज्यादा यूज नहीं करते, इसलिए हमने स्टैंड का यहाँ पे पर्टिकुलरली पर्पसफुल यूज किया हुआ है, ठीक है। अब आते हैं पर्टिकुलरली अपनी ग्रीन स्क्रीन की तरफ। यहां पर आप देखोगे ना टॉप नॉच व्यू, ये पर्टिकुलर आपको यहाँ पर पोल मिल जाएगा 12.5 फुट का, ठीक है। इस पर हमने green screen as a curtain use की हुई है, तो आपको डाउट नहीं होगा बिल्कुल भी कि यार यहाँ पर बबल्स आएंगे कैसे होंगे। लेकिन अब ये पूरे वेट को मैनेज करने के लिए हमने यहाँ पर एक रॉड भी यूज किया है, ठीक है। ये पर्टिकुलरली रॉड है और ये रॉड थोड़ा सा हैवी है, तो इससे यहाँ पर बबल्स नहीं आते, बहुत ही प्लेन एंड क्रिस्प ये यहाँ पर ग्रीन स्क्रीन हमारी रहती है, ठीक है। ये है हमारा पूरा का पूरा पोडियम जिस पर सारी रिकॉर्डिंग्स होती है। एंड बहुत सारे टीचर्स ने हमसे पूछा है क्या कि आप कंटेंट कैसे प्लान करते हो। कंटेंट हमारा प्लान होता है इस सॉरी क्या है ये, मैकबुक एयर मैकबुक एयर पर। ये बहुत ही क्यूट प्यारी सी छोटी सी मशीन है, बहुत हाई एंड मशीन नहीं है, लेकिन इजीली हम इस पर अपना सारा कंटेंट प्लान कर लेते हैं। ये पर्टिकुलरली मैं यूज करता हूँ, ठीक है। अब आते हैं हमारी पर्टिकुलर सारी की सारी लाइट्स पर। लाइट्स आपको मिलेंगी, लाइट नंबर वन है ये, this is Simpex light number one, Simpex light number two and Simpex light number three, ठीक है। इन तीनों लाइट्स के अंदर आपको 15 एलईडीज मिलेंगे, 5 5 5, 15 एलईडीज, ठीक है। ये एक साथ जल जाते हैं तो ये मेरे हेड को कवर करता है, ये लेफ्ट और राइट मेरे व्यू को कवर करता है। ये हमारा कैमरा है 750D, ठीक है, और ट्राइपॉड तो आपको इसका दिख ही रहा है। मैं आपको फटाफट से लाइट्स वगैरह जलाकर दिखाता हूँ on the count of three two one। तो इस टाइप से हमारी सारी लाइट्स यहाँ पर ओपन हो जाती हैं और मैं यहाँ पर ऐसे खड़ा हो जाता हूँ और उसके बाद ये सारी की सारी रिकॉर्डिंग होती है, ठीक है। अब क्लियर हुआ, मेरे को शूट करता है कैमरा, मेरे को शूट करता है कैमरा, और जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है वो कैसे होता है वो भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। स्क्रीन रिकॉर्डिंग, स्क्रीन रिकॉर्डिंग के लिए हम पर्टिकुलरली ये जो हमारा टैबलेट है ना, इस टैबलेट पर हम ओपन करते हैं ऐसे करके, और यहाँ पर ये रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है, ये रहा थ्री टू वन, रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई, ठीक है। फिर मैं जाता हूँ अपने सॉफ्टवेयर गुड नोट्स पर, यहाँ पर हम अपने जितना भी कंटेंट है उसको इजीली एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है। एक्सप्लेन करने के बाद मैं रिकॉर्डिंग को कर देता हूँ ऑफ, इस टाइप से रिकॉर्डिंग ऑफ हो जाती है। फिर ये रिकॉर्डिंग जाती है कहां पर, हमारे पर्टिकुलरली सिस्टम की तरफ, ठीक है। यहाँ पर पहले मैं आपको एक बार कैमरे के थ्रू दिखाता हूँ कैसे रिकॉर्डिंग होती है। ये वाली पर्टिकुलर जो रिकॉर्डिंग है ना, ये पर्टिकुलर होती है कैमरे के थ्रू। अब इसको हम यूज करते हैं सॉफ्टवेयर में, तो अब जाते हैं एक बार सॉफ्टवेयर की तरफ। सॉफ्टवेयर में रिकॉर्डिंग इस टाइप से यहाँ पर आ जाती है, ठीक है। और जो हमने फिर स्क्रीन पर रिकॉर्ड किया था ना, जो हमने अपने टैबलेट पर रिकॉर्ड किया था, ये पर्टिकुलरली ये जो टैबलेट की रिकॉर्डिंग है, ये टैबलेट की रिकॉर्डिंग चली जाती है यहाँ पर।
ठीक है, तो टैबलेट की रिकॉर्डिंग आ गई यहाँ पर, मैं आ गया हूँ यहाँ पर, और ये बैकग्राउंड जो है हम ये शर्ट के अकॉर्डिंग चेंज करते रहते हैं, कोई भी डाउट नहीं होगा, कोई भी प्रॉब्लम आपको समझने में नहीं होगी। इसके बाद तो केक वॉक है, इसके बाद बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, बस ऑडियो और वीडियो हमारा सिंक होता है और हमारी फिर वीडियो जो है वो रेंडर हो जाती है। तो ये है पूरा का पूरा हमारा Studio setup. आपका कोई डाउट है let me know in the comment section. और हाँ, इस अगर पूरे सेटअप की बात करें, ये धीरे धीरे बनता है एंड 20 टू 30% ये हर ऑडियंस के अकॉर्डिंग कस्टमाइज किया जाता है, ठीक है। आफ्टर 4 इयर्स ये धीरे धीरे बना और ऐसे बहुत सारे स्टूडियोज हम आगे बनाएंगे, ऑलराइट। एंड ये जो सेटअप है ना, आपको मैं आफ्टर 1 ईयर जो अपडेटेड वीडियो बनाऊंगा उसमें आपको कंप्लीटली डिफरेंट दिखेगा, ठीक है। आपका कोई डाउट आता है let me know in the comment section. Total हमारा कितना बजट होगा इसका, 2 लैक्स की हमारी ये पर्टिकुलर मशीन होगी। ये मशीन 2 लैक्स की आई तो 1.5 लाख की थी, लेकिन हमने इसमें एस एस डी रैम वगैरह इंक्रीज करके इसको 2 लाख का किया। बाकी सब कुछ जो होगा वो होगा 3 टू 4 लैक्स का। तो जो कंबाइंड प्राइस होगा वो नियर अराउंड 5.5 टू 6 लाख रुपीज का आपको इस टाइप का स्टूडियो बनाने के लिए लगेंगे, ठीक है। एंड ये बनाने में अगर आपको 3 टू 4 मंथ्स लगेंगे ही लगेंगे, एक साथ आप सारा सामान नहीं ला सकते क्योंकि आपकी लोकेशन पर बहुत कुछ वेरी करता है, ठीक है। अगर लाइक नहीं किया बहुत गंदी बात हो जाएगी, इतने ज़्यादा आपके कमेंट्स आए थे तो मैं आपको फिर अपडेटेड स्टूडियो की वीडियोस नहीं दूंगा, ठीक है। So just like the video, and अगर आप पहली बार चैनल पर आए हो consider subscribing. Will meet you all very soon in the next video. Bye bye.